देखें, एक सारों से पहले तो नसीम शाह जिस तरह आपको पता है इंजर्ड हुआ, बड़ा मेन बॉलर था। सो दूसरी चीज़ ये कि हमें इंजरीज फास्ट बॉलर में ना इंजरी जिस तरह हसनैन था, हसनैन को भी इंजरी हुई हुई है, उसका भी डॉक्टर्स ने ना एंकल का जो सा ऑपरेशन किया है। एहसान उल्लाह था, उसका भी एल्बो का ऑपरेशन हुआ है। फास्ट बॉलिंग में ना हमारे पास ज़रा थोड़ी सी ऑप्शन है ना कम थी कि थोड़ी सी इंजरीज़ का हमें सामना करना पड़ रहा। और ये हसन अली जो चॉइस है, अगर आपने इसको लंकन प्रीमियर लीग में खेलता हुआ देखा हो या दूसरी इसकी परफॉर्मेंस है, इसने बेहतर परफॉर्म किया है, एक्सपीरियंस बॉलर है। ठीक है कि जी थोड़े अरसे से इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेला, लेकिन मेगा इवेंट्स ये पाकिस्तान के लिए खेला हुआ है और वहाँ इसने परफॉर्मेंस दे रखी है बड़े इवेंट्स में। और हमें जैसे हम ये नसीम शाह बाहर हुआ, हमें नए बॉलर का ऐसा बॉलर ज़रूर चाहिए कि जो नया बॉल पे ना बॉलिंग कर सके। तो मेरे ख्याल में उसमें हसन अली बेहतरीन चॉइस है और ये पुराना बॉल भी अच्छा करता है, नया भी करता है, एक्सपीरियंस भी है और मुझे ऐसा लगता है ये टीम मैन भी है क्योंकि जिस टाइम भी जाओ तो इसके आने से एनर्जी टीम में आती है। देखिए ज़मान को हमें, मैंने अभी जिस तरह आपको काफ़ी सारे नाम बताए हैं ना क्योंकि जी ये फास्ट बॉलर्स हमें इंजरी का सामना है इनका। हसन अली की भी उस टाइम फिंगर इंजर्ड थी, जिस टाइम हमें asia cup में ज़रूरत थी ना फास्ट बॉलर की, उनको डॉक्टर्स ने उनको क्लियर नहीं किया था। अब डॉक्टर्स ने उनको क्लियर किया है, उन्होंने प्रैक्टिस शुरू की है। उस टाइम भी वो होते तो मेरे ख्याल में कि जी फ़र्स्ट चॉइस मेरी हसन अली थे। सो उस टाइम वो हमें दस्तयाब नहीं थे, इस वजह से हमने ज़मान को किया। और देखें हम जितने भी लोग हैं हमारे जो उनसे ये कि ये हमारे साथ है। ज़मान ने कोई ए, बहुत अच्छा बॉलर है और स्पेशली नया बॉल और डेप्थ बॉल अच्छा करता है, तो ये हमारे साथ है, कोई ऐसा नहीं है कि जी ये दूर है हमारे से। सो लेकिन मेरे ख्याल में कि जी इतने बड़े इवेंट में ना सो थोड़ा सा एक्सपीरियंस पहले होना चाहिए ताकि यहाँ, क्योंकि पिचेस है ना ऐसी है क्योंकि यहाँ हम ये तवक्को कर रहे हैं कि जी इंडिया में बड़ा स्कोर बनेगा इन पिचेस पे, तो थोड़ा सा एक्सपीरियंस वाला बॉलर हमें चाहिए। आप वर्ल्ड कप की जो सी टीम है ना, वो ये नहीं है कि मैं आज अनाउंस कर रहा हूँ तो आज बनी हुई है। ये कम्बिनेशन आप पिछले छः महीने से या साल से उस कम्बिनेशन के साथ खेल रहे होते हैं तो वो फिर वर्ल्ड कप में जाता है। सो मैंने कोई इस कम्बिनेशन में चेंज करने की कोशिश नहीं की, ठीक है जी, कोई बहुत ज़्यादा चेंज करने की नहीं कोशिश की। जिस तरह आपने इब्रार का नाम लिया था तो हमने उसको रिज़र्व में रखा है, अगर हमें ज़रूरत पड़ी या कहीं हमें कोई प्रॉब्लम हुई तो हम उसको देख सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। और जहाँ तक ये तीन स्पिनर्स की बात है ना, सो ये खेल भी रहे हैं बड़े अरसे से और इन्होंने परफॉर्मेंस भी दिया पाकिस्तान की। लेकिन इस बात से मैं बिल्कुल आपके एग्री करता हूँ कि जो हमारे स्पिनर्स हैं, जिस तरह बीच में विकटें लेनी चाहिए, उस तरह की इनकी परफॉर्मेंस नहीं है। ये बड़ा मेजर पॉइंट है। तो इसमें हमारे स्पिनर्स को इस पर मेहनत करनी पड़ेगी, हार्ड वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि मिडल के ओवर्स में स्पिनर का परफॉर्म करना बहुत ज़रूरी है। जो पाकिस्तान की डोमेस्टिक क्रिकेट की जो सी परफॉर्मेंस है उसको ज़रूर काउंट किया जाएगा, वो मेन होगी, ताकि कि जी हमारी क्रिकेट में लोग आके खेलें और वहाँ परफॉर्मेंस दे, ताकि हमारी भी फर्स्ट क्लास बेहतर हो। इस चीज़ को मेक श्योर किया जाएगा। और सारों के लिए दरवाज़े ओपन है, सरफराज के लिए भी ओपन है, काफ़ी लोग शान मसूद के लिए, ये सारे। अब मैं ये तो नहीं कह सकता ये अच्छे प्लेयर हैं भाई, एक पाकिस्तान का कप्तान रहा है, एक पाकिस्तान से खेल रहा है, तो अच्छे प्लेयर है तो खेल रहे हैं, तो दरवाजे सारों के लिए बिल्कुल ओपन है, ठीक है। जो परफॉर्मेंस देगा और Pakistan team को ज़रूरत होगी तो बिल्कुल उसको कंसीडर किया जाएगा। सो इसमें कोई दो राय नहीं है।